बिस्म लिल्लाहाहमान रराहीम, असलाम उलीकूम दोस्तों, कैसे हैं आप सब, मैं हूँ जाजन सारी और आप देख रहे हैंगे इसके इतने हैंट बैनीफिट्स हैं कि आप एक दफा सोच में पड़ेσα pralya क rewarding अं आपको यह सब किस तरह से कीया जाता है ज्यादा मज़े तरह कैसे कीया जाता है यह आपको बताऊँगा तू सबसे पहले बिस्मिल्हेरा Ambani Jai यहां पे हमारे पास है इस्ट्रॉबरी सिजनल है इस टाइम आपने इसको इस वहा हम बात ये कि एक了 तो लेने के बात गरिन पार्ट अपने सेपराइट कर देना ह Honors और फिर आपने इसका मिल्क शेक बनाना डारेक्ट स्राबरी का मिल्कशेक वहाद ऐसा है कि इसको आपने अच्छी तरह से काट लेने के बाद फ्रीज करना है, फ्रीज करने के बाद इसका सही मिलशेक बनता है अगर आप किसी बड़े बड़े रेस्टोरंट्स में जाके विजिट करें तो वहाँ पे भी स्टॉबरी का मिलशेक ऐसे ही बनाया जाता है चलें जी, यहाँ पे कटिंग कर लेने के बाद इसको आपने फ्रीज कर लेना है और इसको इस वक्त आप फ्रीजर में दो से तीन मा तक रख सकते हैं फ्रीज करके, चलें जी, बिसमिल्ला है रामान रहीम यहाँ पे इसको मैंने तकरीबन एक घंटा फ्रीजर में रखा है तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून इसमें कंडेंस मिल्क भी जा सकता है दूद इसमें आपने गाड़ा और अच्छे वाला एड़ करना है तो यह आपकी प्रियार्टी है, कम जादा कर सकते हैं बड़ा फैड कर देते हैं चीनी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से दो टेबल स्पून एड़ कर देते हैं तकरीबन एक पाउ मैंने स्टॉबरी ली है और तकरीबन एक हाफ लिटर मैंने दूद का लिया है और दो टेबल स्पून इसमें चीनी के गए है और अब मैं आपको बता दूँ ये सॉडियम फ्री होता है मतलब आपका हाई बलड प्रेशर है तो ये आपके लिए अच्छा है डिप्रेशन को दूर करता है और साथी साथ स्टमक फंक्शन को बेहतर करता है बलड की जो अलर्जी होती है जैसे सुईयां वगरा चुपती है कुछ लोगों को उससे निजाद मिलती है डिप्रेशन और हाँ बहुत एहम बात ये आपके कलर को साफ करता है कलर को वाइट करता है और च्छाईयों से भी निजाद देता है तो चलिए जी माशाला अलहमदुलिल्ला देखेजी मेरे अल्लाह की शान उसकी रह्मते नेमते और बर्गते चुदि उसने हमारे हाथों में हमारे खानों में चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजे अजाज़न सारे के अजाज़त अगली उजे तक अल्लाह हाफीज